Hello learners, welcome to learn e spot. This is our session number two. This is our session number two of the book Word Power Made Easy. ठीक, इससे पहले मैं तीन लेक्चर दे चुका हूँ, इससे पहले इसको मिला के तीन लेक्चर है। इससे पहले मैं दो लेक्चर दे चुका हूँ आपको। ठीक है, पहले वाले में क्या था, सेशन नंबर वन था Word Power made easy का, और जो पार्ट वन था हमारा Chai pe vocab का, पार्ट वन में क्या डिस्कस किया था हम लोगों ने। पार्ट वन में जो डिस्कस किया था कि कौन-कौन से मेथड हो सकते हैं वर्ड को याद करने के, कैसे आप उनको मैक्सिमम टाइम के लिए रिटेन कर सकते हो, और जो न्यूज़पेपर होता है उसकी मदद हम लोग कैसे लेते हैं Vocabulary याद करने में, और कुछ एक हल्का सा मैंने ब्रीफ आइडिया दिया था आपको कि आप कैसे छांट सकते हो, कैसे सेलेक्ट कर सकते हो, कौन सा वर्ड पॉजिटिव सेंस दे रहा है, कौन सा वर्ड नेगेटिव सेंस दे रहा है, राइट। सो उसी से, उसी सीरीज़ में आज हम लोग आगे बढ़ने वाले हैं। This is our session number two, word, word power made easy, right. मेरा नाम मनीष गुप्ता और मैंने बीटेक मैकेनिकल इंजीनियरिंग से की हुई है। सो, अब हम लोग देखेंगे। अच्छा, आज मैं क्या बताऊंगा, आज मैं आपको रूट वर्ड बताऊंगा, ठीक है, ईगो, अल्टर, मैनिया, इनसे रिलेटेड कुछ शब्द बताऊंगा। आपको करना क्या है, आपको अपनी कॉपी में सेशन नंबर टू डालना है सीधा, फिर उसके बाद डालोगे आप रूट वर्ड्स, है ना, ये तीनों रूट वर्ड सीधा लिख लेना, ठीक है। अभी मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ ईगो। ईगो का मतलब क्या होता है, सेल्फ या आई, ठीक है ना, सेल्फ या आई मतलब स्वार्थ या फिर मैं। अच्छा, बुजुर्ग लोग बोलते हैं ना, तुम्हारे अंदर मैं बहुत है। एक ये भी तुमने सुना होगा, बुजुर्ग लोगों को बोलते हैं तुम्हारे अंदर अहम बहुत है। हालांकि ये संस्कृत वर्ड है, ये हिंदी वर्ड है, ठीक है, अहम बहुत है तुमको बोलते हैं, तो वो क्या है, वो सेल्फ है, राइट। अल्टर, अल्टर का अच्छे दो तरह से यूज़ होता है, एक होता है आपका चेंज, एक होता है आपका अदर्स। दोनों तरह के मैं वर्ड लेके आया हूँ आपके लिए, तो दोनों ही तरह का मतलब से कौन से वर्ड बन रहे हैं इन दोनों मतलब से, वो हम लोग डिस्कस करेंगे। थर्ड जो हम लोगों का रूट वर्ड है वो क्या है, मैनिया। क्या है वो, मैनिया। मैनिया का मतलब होता है मैडनेस, मतलब पागलपन। आप लोगों ने, अगर आप डोमिनोज़ गए होंगे ना, वहाँ पे आपने देखा होगा एक उनके जो वो होता है ब्रोशर, उसमें लिखा होता है पिज़्ज़ा मैनिया, है ना। पिज़्ज़ा मैनिया आपने ज़रूर देखा होगा और आपने ज़रूर खाया होगा, क्योंकि ये सबसे सस्ता होता है, है ना, हाँ, और चीप एंड बेस्ट होता है यार, बहुत सही लगता है खाने में। मतलब तीन सौ का पिज़्ज़ा इतना अच्छा नहीं लगेगा जितना सौ वाला लगेगा आपको, तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा।
अच्छा, इन रूट वर्ड से कौन कौन से वर्ड बनने हैं अब हम लोग वो डिस्कस करने जा रहे हैं, कौन कौन से वर्ड बनेंगे। सबसे पहला जो वर्ड है क्या है, ईगोसेंट्रिक, ठीक है। देखो ये ईगो तुमको दिख गया, ये ईगो तुमको दिख गया, ठीक है ना। ईगो कहीं भी तुमको अगर दिख रहा है तो तुम समझ जाओ वो बात कहीं ना कहीं सेल्फ ही होगी, स्वयं के बारे में ही होगी, राइट। वही चीज़ तुम्हारी ईगो का मतलब बताती है कि सेल्फ का रिलेशन कुछ ना कुछ होगा ज़रूर। यही रूट वर्ड का मज़ा है। अब देखो ईगोसेंट्रिक का मतलब होता है एक ऐसा इंसान जो कि अपने बारे में बहुत ज़्यादा केयर कर रहा है, ठीक है। हालांकि अच्छी चीज़ है अपनी केयर करना, इतना बुरा नहीं है, but at the same time उसको दूसरों की कोई फ़िक्र नहीं है, है ना। He doesn't care about others. कोई भी चीज़ करने में उसको ना फ़ायदा हो रहा है ना तो वो कर देगा, वो ये नहीं सोचेगा कि तुम्हारा क्या लॉस हो रहा है, ठीक है। उसको बस इतना पता है मेरा फ़ायदा हो रहा है तो I have to do this thing. उस इंसान को तुम क्या बोलोगे, ईगोसेंट्रिक। एक वर्ड मैंने डिस्कस किया था आपसे सेशन नंबर वन में, ईगोइस्ट का करके, और एक था ईगोटिस्ट, है ना। दोनों ही वर्ड मैंने डिस्कस किए थे। अच्छा, इन दोनों में कोई एक साथ आपके सीजीएल में आया था अभी हाल ही में जो एग्ज़ाम हुआ था दो हज़ार अठारह वाला, इन दोनों में शायद ईगोइस्ट था, I don't remember, but इन दोनों में कोई था, ठीक है। ईगोइस्ट का मतलब क्या होता है, ईगोइस्ट तुम्हारा हो गया एक्सट्रीम ईगोइस्ट। ईगोइस्ट का मतलब हमने तुमको बताया था सेल्फिश, है ना, स्वार्थी, जिसमें बहुत स्वार्थ होता है, वो क्या होता है तुम्हारा ईगोइस्ट होता है। और ईगोसेंट्रिक क्या होता है, एक्सट्रीम ईगोइस्ट, एक्सट्रीम ईगोइस्ट, है ना, मतलब कि ज़्यादा सेल्फिश, जो थोड़ा ज़्यादा सेल्फिश हो उसको तुम क्या बोलोगे, ईगोसेंट्रिक, ठीक है ना, ईगोसेंट्रिक बोलोगे इसको। थर्ड वर्ड है आपका ईगोमैनिकल। अच्छा, ईगोमैनिकल में तुमको दो चीज़ें दिखनी चाहिए, एक हो गया आपका क्या, एक हो गया ईगो, ठीक है, दूसरा क्या हो गया मैनी, है ना, ये मैनिया वाला है, ठीक है, मैनिया वाला मैनिया ये। ऑलराइट, नाउ एक्सट्रीम ईगोसेंट्रिक, एक ऐसा इंसान जिसके अंदर इतना स्वार्थ भरा है, इतना स्वार्थ भरा है कि तुम उसको पागल तक बोल दे रहे हो ना। कुछ लोग अगर बहुत ज़्यादा स्वार्थी होते हैं, सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं, दुनियादारी से कोई मतलब नहीं रखते हैं, वो अपना देखते हैं, अपना सोचते हैं, अपना खाते हैं, मतलब एक होता नहीं है दुनिया से कटना, <laughs> एक होता है कि एकदम तुम दूसरों का कुछ भी सोच ही नहीं रहे हो, तुम दूसरों का बिल्कुल बुरा करने के लिए तैयार बैठे हो अगर तुम्हारा कुछ भी फ़ायदा है, तुम्हारा दस रुपये का फ़ायदा हो रहा है तो तुम दूसरे का सौ नुकसान करा दोगे, वो क्या होता है, ईगो मैनिकल होता है, है ना।
इन तीन शब्दों को देखो, तीनों का मतलब सेल्फिश से ही रिलेटेड है, लेकिन ईगोइस्ट का मतलब क्या होता है, जो ईगोइस्ट शब्द की ग्रेविटी होती है वो इतनी है, ठीक है। ईगोसेंट्रिक की जो ग्रेविटी है वो थोड़ी इससे ज़्यादा है, और ईगोमैनिकल की ग्रेविटी सबसे ज़्यादा है। मतलब कि ये कम सेल्फिश है ईगोइस्ट वाला बंदा, जो ईगोसेंट्रिक वाला है वो ईगोइस्ट से ज़्यादा ज़्यादा तुम्हारा सेल्फिश है, और जो थर्ड वन है तुम्हारा ईगोमैनिकल वो सबसे ज़्यादा सेल्फिश होगा। ऑलराइट, आई होप आपको ये तीनों सब समझ में आए होंगे, तीनों का मतलब क्या है, कैसे आप इनको रिलेट कर सकते हो रूट वर्ड से। नेक्स्ट कुछ वर्ड हैं <clears throat> जिनमें हम लोग देखेंगे alter root word, alter, alter, alter दिख रहा है ना। अल्टर का मतलब क्या था, चेंज या अदर्स। ये देखो इनमें से अगर तुमको अच्छा एक हल्का सा भी आइडिया होगा ना कि इसमें अल्टर रूट वर्ड यूज हुआ है, तो उसका मतलब या तो अदर्स होगा या फिर चेंज या बदलाव से रिलेटेड होगा, इन दोनों में से कुछ मतलब होगा। तो आपको यार एग्ज़ाम में क्या होगा यार ना, चार ऑप्शन दिए होंगे, बहुत ज़्यादा किस्मत ख़राब है आपका तभी वो कोई दो ऑप्शन क्लोज देगा, अदरवाइज़ क्या करता है वो तीनों या चारों ऑप्शन के ना सेंस बिल्कुल अलग होंगे, तो आप इजीली बता सकते हो कि इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा अगर आपको रूट वर्ड का आइडिया है तो। तभी ये बुक मैं बोल रहा था बहुत इंपॉर्टेंट बुक है Vocabulary के लिए तो। अच्छा अभी देखो मतलब समझेंगे हम लोग ऑल्ट्रुइज्म का। इससे पहले मैंने सेशन नंबर वन में एक वर्ड आई गेस आपसे डिस्कस किया था, अगर आपको याद हो क्या वर्ड था वो, वो वर्ड था आपका एल्ट्रुइस्ट करके, ठीक है, ऑल्ट्रुइस्ट करके एक वर्ड था। और इसका मैंने बताया था एक ऐसा इंसान, the person who is interested to help others, एक ऐसा व्यक्ति जो दूसरों की मदद करने के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होता है उसको हम बोलते हैं ऑल्ट्रुइस्ट, है ना। अच्छा, ऑल्ट्रुइस्ट और ऑल्ट्रुइज्म, इज्म जहाँ जुड़ जाएगा उसका मतलब होता है सिद्धांत। आपने ज़रूर डॉक्ट्रिन वर्ड पढ़ा होगा, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स ज़रूर पढ़ा होगा अगर आपने हिस्ट्री पढ़ी है, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स है ना, किसने दिया था, शायद लॉर्ड लॉर्ड डलहौजी ने दिया था, शायद उन्होंने दिया था, लॉर्ड डलहौजी ने था, आई गेस, कंफर्म बता रहा हूँ मैं। <clears throat> तो उनके कुछ सिद्धांत थे, तो उसको डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स बोला गया था। विलय नीति करके कुछ उनका सिद्धांत था, हिस्ट्री में है, आप ज़रूर पढ़ेंगे अभी। तो जो मतलब होता है तुम्हारा क्या होता है, इज्म का सिद्धांत, मतलब इज्म का मतलब क्या होता है, फिलॉसफी। अच्छा, फिलॉसफी क्या होती है? फिलॉसफी एक सिद्धांत को ही बोलते हैं वैसे तो, एक तरह की ये क्या होती है, विचारधारा होती है।
ठीक है ना, थॉट जिसको बोलते हो आप इंग्लिश में थॉट, है ना, सोच होती है एक, ठीक है। तो फिलॉसफी क्या होती है, सोच होती है, थॉट प्रोसेस होता है, एक सिद्धांत होता है, डॉक्ट्रिन होता है। कह का, किस चीज़ का, हेल्पिंग अदर्स, मतलब दूसरों को मदद करने की जो फिलॉसफी है आपकी, दूसरों को मदद करने का जो सिद्धांत है आपका, उसको तुम क्या बोलोगे, ऑल्ट्रुइज्म। और ऑल्ट्रुइस्ट हमने वर्ड बताया था, जो इंसान था जो ऐसा करता है, अगर जिसका मतलब जो ये चीज़ कर रहा है, ठीक, उसको तुम क्या बोलोगे, उसको तुम बोलोगे ऑल्ट्रुइस्ट, ठीक है। यार ये एक साथ लिख जाता है, उसको क्या बोलोगे तुम, ऑल्ट्रुइस्ट बोलोगे, राइट। तो जो ये चीज़ कर रहा है वो ऑल्ट्रुइस्ट है, और इस तरह की विचारधारा क्या है, ऑल्ट्रुइज्म है। समझ में आना चाहिए तुमको दोनों चीज़ें। नेक्स्ट वर्ड क्या है तुम्हारा, ऑल्टरनेट, ठीक है, ऑल्टरनेट। अच्छा, आप लोग अगर किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हो, फॉर एग्जांपल जैसे कोई आईएएस की तैयारी करता है, है ना, यूपीएससी आईएएस की, तो वो बोलता है कि हम मेनली तो ऑप्शन ए मेरा क्या है, आईएएस है, बट पीसीएस वाला जो एग्ज़ाम होता है, जो स्टेट पीएससी का एग्ज़ाम होता है, वो मेरा ऑप्शन बी है, है ना। मेरा मेन टारगेट तो ये है, लेकिन मेरा अल्टरनेट ऑप्शन क्या है, अदर पॉसिबिलिटी क्या है, अदर पॉसिबल वे क्या है जाने का, पीसीएस भी हो सकता है। अगर आईएएस में नहीं हुआ तो पीसीएस में मेरे को जाना है, है ना। वो क्या होता है, अल्टरनेट ऑप्शन बोलते हो, तो यही होता है अल्टरनेट। अल्टरनेट का मतलब होता है, देखो अल्टर रूट वर्ड था, अदर आया, देखो आया अदर पॉसिबिलिटी, कोई दूसरी पॉसिबिलिटी जो होती है वही तो होता है अल्टरनेट, है ना। अल्टरनेट आपने वर्ड ज़रूर पढ़ा होगा पहले, लेकिन क्या रूट वर्ड है शायद आज आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट वर्ड तुम्हारा क्या है, ऑल्टर। ऑल्टर का मतलब ही होता है चेंज। आप किसी, जैसे मान लो कि आप कहीं ट्रेलर के पास जाते हो, है ना, तो आप बोलते हो कि मुझे जीन्स का साइज़ वगैरह चेंज कराना है, है ना, मतलब कुछ होता नहीं, कभी यहाँ से टाइट यहाँ से ढीली, ये सब चीज़ें जो कराना होता है, तो आप बोलते हो मुझे जीन्स ऑल्टर करानी है। ऑल्टर क्यों ऑल्टर करानी मतलब चेंज करानी है, है ना। उस सेंस में तुम दूसरा नहीं बोलोगे मुझे जीन्स दूसरी करानी है, दूसरी का मतलब तो नहीं हो गया, आपकी वही जो पुरानी जीन्स है उसी को आपको साइज़ वगैरह चेंज कराना है, है ना। तो आप बोलते हो कि मुझे क्या करना है, मुझे जीन्स ऑल्टर करानी है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है आपका ऑल्टर, ऑल्टरेशन होगा यार, ये एन नहीं होगा, आप लोग इसको सही से लिखना, ठीक है। ये तुम्हारा ऑल्टरेशन होगा।
अच्छा, ऑल्टरेशन का मतलब क्या होता है? ऑल्टरेशन का मतलब होता है चेंज, टू चेंज नहीं, आ चेंज। अब मैंने आ चेंज क्यों किया, अब मेरी बात समझना। टू चेंज और आ चेंज में फ़र्क क्या है? टू चेंज देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, है ना। टू चेंज का मतलब होता है वर्ब, मतलब बदलना, है ना, कोई चीज़ बदलना, ठीक है, ये आपका वर्ब होती है। लेकिन बदलाव ये क्या है? नाउन है। समझ रहे हो ना, ये चीज़ बहुत थोड़ा सा फ़र्क है। ये ऑल्टर से ही बना है तुम्हारा ऑल्टरेशन। ये नाउन है, ये क्या है आपका नाउन है, और ये क्या है आपका, ये आपका वर्ब है, है ना। वर्ब आपको पता होगा आई गेस। वर्ब क्या होता है यार? वर्ब होता है तुम्हारा गो, स्लीप, है ना, कम, सेट, खाना, बैठना, जाना, पहनना, ओढ़ना, ये सब क्या है आपके वर्ब हैं। और नाउन क्या होता है? नाउन की डेफिनेशन आपने बचपन से पढ़ी, noun is the name of any person, place और थिंग, है ना, किसी भी चीज़ का नाम। तो ये नाउन क्या है यार, ये चेंज क्या है? ये एक बदलाव है, है ना, बदलाव, समझ रहे हो ना। बदलना और बदलाव में जो फ़र्क है वही फ़र्क है तुम्हारा ऑल्टर और ऑल्टरेशन में। और एक चीज़ याद रखना, इसको लिखने से पहले ना यहाँ पे एन नहीं आएगा, ऑल्टरेशन है शब्द, और यहाँ पे ए कर लेना, आ चेंज, या फिर लिख लेना ये नाउन है और ये वर्ब है, ठीक है। थोड़ा सा ये टाइपिंग मिस, मिस्टेक हो गई है मेरे से, कोई ना। नेक्स्ट वर्ड क्या है आपका? ऑल्टरकेशन। नेक्स्ट वर्ड क्या है? ऑल्टरकेशन। अच्छा, ऑल्टरकेशन ना आपने बहुत बार किया है, कैसे किया मैं बताता हूँ। अगर आपने नहीं किया तो आपने देखा ज़रूर होगा अपनी लाइफ में। एक बंदा शाहरुख खान का फ़ैन है, एक बंदा सलमान खान का फ़ैन है, उन दोनों को तुम ला के सामने खड़ा कर दो एक दूसरे के, और इससे पूछो कि तुम्हारा फेवरेट कौन है, ये कहेगा शाहरुख खान, ये उससे पूछो ये कहेगा सलमान खान। तुम ये दोनों आपस में आ जाएंगे, इतना भयंकर वाली लड़ाई होगी ना, इतना भयंकर वर्बल डिस्प्यूट होगा, मतलब घूंसा लात तो नहीं होगा, लेकिन ये लोग एकदम वर्बली डिस्प्यूट करने लगेंगे, झगड़ने लगेंगे मुंह मुंह से। वो कहेगा नहीं यार शाहरुख खान ने ये किया, वो कहेगा नहीं सलमान खान की फिल्म इतना कमाती है, वो कहेगा शाहरुख खान के पास इतना पैसा है। कई सारे आर्ग्यूमेंट्स होंगे, है ना, कई सारे आर्ग्यूमेंट्स होंगे। तो इसी वर्बल डिस्प्यूट को क्या बोलते हैं हम लोग? अल्टरकेशन। लेकिन ये तो ठीक है, लेकिन आपने तो सर कहा था, आपने सर ये कहा था कि ऑल्टर का मतलब अदर होता है, इसका तो कहीं कुछ आया ही नहीं सिस्टम। इसका सिस्टम देखो कैसे आया, मैं बताता हूँ। ये जो दोनों ही बंदे थे, एक भाई एस आर के शाहरुख खान वाला, एक भाई सलमान खान वाला, ठीक है। हालांकि ये दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं, ये लोग आपस में नहीं लड़ते, बट होता है यार, फ़ैन वगैरह लड़ जाते हैं, कोई नहीं, होता है। तो ये लोग लड़ क्यों रहे हैं? बिकॉज दे हैव, है ना, बिकॉज ये बोथ पर्सन जो हैं आपके, they have अदर आइडिया, है ना, उनका आइडिया अलग है, उनका चॉइस अलग है, चॉइस भी लिख सकते हो आप लोग, तभी वो लोग लड़ रहे हैं, उनका चॉइस अलग है, उनके प्लान्स भी अलग हो सकते हैं। आपसे कोई एक इंसान कहे, आप दो, दो आप लोग मान लो तीन दोस्त हो, एक इंसान कह रहा है कि शिमला चलते हैं पहाड़ घूमने, एक इंसान कहता है नहीं गोवा चलते हैं, ठीक है ना। तो इन लोगों के प्लान्स क्या हैं, अलग अलग हैं। इसी में अगर उन लोगों का वर्बल डिस्प्यूट हो गया तो उसी वर्बल डिस्प्यूट को क्या बोलोगे तुम, उसी वर्बल डिस्प्यूट को बोलोगे अल्टरकेशन, राइट। आई होप आपको समझ में आया होगा ऑल्टरकेशन वर्ड का मतलब। नेक्स्ट वर्ड क्या है, ऑल्टर ईगो। नेक्स्ट वर्ड क्या है, ऑल्टर ईगो। अच्छा, इसका मतलब मिरर इमेज होता है। मिरर इमेज मतलब कैसा, तुम जब शीशे में खड़े होते हो तुमको कौन दिखता है, है ना। तुम जब शीशे में खड़े होते हो तुमको तुम ही दिखते हो, है ना। रणबीर कपूर तो दिखता नहीं है, ये दोनों पर्सन सेम होते हैं, ऑब्वियस सी बात है, राइट। सो मिरर इमेज कैसे मैं बोल रहा हूँ अभी देखना, आप समझना। देखो ऑल्टर का मतलब क्या हो गया यार, ऑल्टर का मतलब हो गया अदर, दूसरा कोई। ईगो का मतलब क्या हो गया, सेल्फ, मतलब मैं, या फिर <clears throat> इसका मतलब क्या था, अदर। ईगो का मतलब क्या था, सेल्फ या फिर आई, मतलब मैं, मतलब मेरे जैसा कोई दूसरा, है ना। ये कैसे, मेरे जैसा कोई दूसरा का मतलब क्या हुआ, मान लो <coughs> सॉरी, मान लो कोई दो इंसान है, है ना। इन दोनों इंसानों की जो कोई भी काम करना है, लाइक कुछ भी चीज़ करना है, दे डू सेम थिंग, है ना। जो वो करते हैं सेम चीज़ें करते हैं, उनका टेम्परामेंट सेम जैसा है, मतलब जो गुस्सा आता है उनको सेम बातों पे गुस्सा आता है, एंड दे थिंक अलाइक, मतलब कि वो एक जैसी चीज़ें सोचते हैं, उनका जो सोचने का तरीका है वो एक जैसा है। अलाइक का मतलब होता है सेम, दे थिंक अलाइक, है ना। तो उन दो, उन इंसान को तुम क्या बोलोगे, तुम तो कहोगे यार ये दोनों तो एकदम मिरर इमेज है, एक दूसरे की क्या है, कॉपी है, है ना, एक दूसरे की क्या है, रेप्लिका है। ये भी वर्ड आपने सुने होंगे, रेप्लिका वर्ड भी सुना होगा। इसी को क्या बोलते हो तुम, ऑल्टर ईगो। मतलब तुम कह सकते हो ये तो ऑल्टर ईगो हैं, बिल्कुल एक दूसरे की तरह एकदम मिलते जुलते हैं, कोई फ़र्क नहीं है दोनों में, है ना। तब तुम क्या शब्द इस्तेमाल करोगे, अल्टर ईगो। सो अच्छा, ये लेक्चर आपका ख़त्म हो चुका है यहाँ पे, और मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा यार, प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ आप लाइक ज़रूर करना इस वीडियो को, ठीक है। Do like our video.
और अगर आपको कुछ भी डाउट है, है ना, कुछ भी डाउट है तो आप क्या कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो। और कोई अगर आपको सजेशन देना है तो आप क्या करोगे, आप कमेंट सेक्शन में आके आप बिल्कुल आप सजेशन दे सकते हो। अगर ये मेरा यार लेक्चर नंबर थ्री है एक्चुअली, और मैं डेफिनेटली आपका सजेशन को मानूंगा और मैं इम्प्रूव करने की कोशिश करूँगा। <clears throat> अच्छा, अभी मैं आपसे कुछ चीज़ें डिस्कस करना चाहूँगा। एक सेकेंड लूँगा मैं आपका, एक मिनट मतलब। हमारे इस चैनल पे सीए की क्लासेस चल रही हैं और इकोनॉमिक्स स्टार्ट करी गई है। इको बहुत अच्छे से पढ़ाया जा रहा है हमारे चैनल पे, आप उसको देख सकते हो। बहुत ही जल्द पॉलिटी की क्लासेस लगने वाली हैं, बहुत जल्द पॉलिटी भी पढ़ाई जाएगी आपको। और डेली करंट अफेयर्स अगर आप देखना चाहें तो आप मेरे चैनल को रेफ़र कर सकते हैं। और परसेंटेज की क्लासेस चल रही हैं मैथ में, जो कि मैं ले रहा हूँ, ठीक है। आप इनमें से कोई भी क्लासेस देखना चाहें तो आप देख सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट क्लासेस हैं। और हम लोगों की क्लासेस, हम लोगों के चैनल पे एक जीएसटी अपडेट करके आता है। अगर आप में से कोई भी मतलब थोड़ा बिजनेस बिजनेस से जुड़ा हुआ है, उसके थोड़ा समझ में नहीं आ रही हैं चीज़ें, तो they can refer the videos, right. So this is the end of today's video. और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ आप इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, और वो जो बेल आइकन होता है उसको ज़रूर प्रेस करना है आपको, सो डैट की नोटिफिकेशन आपको अगले की मिल सके। So thank you so much guys, thanks for watching this video. आशा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे रहें, घर में रहें, सुरक्षित रहें, लॉकडाउन का पालन करते रहें। Thank you guys.